नमस्कार दोस्तों दोस्तों पांचों उंगली एक जैसा नहीं होती बात बिलकुल सही है लेकिन गौड से देखे तो हर व्यक्ति की पांचों उंगली में काफी अंतर नजर आ जाएगा हस्तरेखा विज्ञान इसी अंतरों का अध्यन करके व्यक्ति के स्वावाव गुण एवं आर्थिक तथा समाजिक परिस्थितियों का पता लगाता है हस्तरेखा विज्ञान के अनुसार छोटी उंगली भी अन्ने उंगलियों की तरह काफी महत्पून है इस उंगली के नीचे बुद्ध परवत होता है जिन लोगों की छोटी उंगली समानने से अधिक छोटी होती है उनमें धैरे की कमी होती है जिनकी छोटी उंगली अत्यधिक लंबी होती है उनमें द्या की भावना कम होती है कभी कभी ऐसे लोग उग्र होकर कुरूडता पुर्ण वेभार भी कर बैठते हैं जिन लोगों की छोटी उंगली टेड़ी होती है उन पर आख बंद करके विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसे लोग असत्तिवादी होते हैं लेकिन व्यक्तिगत और वेभारिक जीवन में ऐसे लोग काफी सफल होते हैं जिनकी उंगली अधिक टेड़ी मेड़ी हो उनसे तो साधान रहना ही चाहिए हस्तरेखा विज्ञानिय कहता है कि ऐसे लोग धूर्त और मौका प्रस्त होते हैं जिन लोगों की छोटी उंगली अनामिका उंगली के नाखुन तक पहुँच जाती है ऐसे व्यक्ति लक्ष के प्रती समर्पित होते हैं और अपने लक्ष को पाने में सफल होते हैं हस्तरेखा विज्ञानि के नुसार ऐसे व्यक्ति कुसल प्रसासक उद्योगपती चिकितसक कवी पत्रकार अथवा इंजिनियर हो शकते हैं छोटे उंगली यदि अनामिका उंगली के सबसे उपरी पोर से अधिक हिस्से तक पहुँच रही है तो यह बहुत ही सुबसंकेत है ऐसे लोग जिन छेतर से जुड़े हुए होते हैं उनमें उच्च पद तक पहुँचते हैं प्रशासनिक अधिकारी अथवा सफल व्यवसाई हो सकते हैं ऐसे लोगों को जीवन में कभी भी धन की कमी का सामना नहीं करना पड़ता यह मित भासी नम्र और व्यवहार कुशल होते हैं दोस्तों अंत्मे में मैं आप सभी से एक बात करना चाहता हूँ कि कमेंट में बहुत से लोगों का शवाल आ रहा है कि हम हाथ देखने के लिए दाहना हाथ इस्तिमाल करें कि बाया हाथ इस्तिमाल करें दोस्तों हस्त रिखा विज्ञान के संबन्द में एक धारना है कि लड़कों का दाया हाथ और लड़कियों का बाया हाथ देखना चाहिए परंतु यह नियम वर्तमान समय में लागू नहीं होता है क्योंकि अब महलाएं भी पुरुष के समान आत्म निर्भर हो गई है जो महलाएं आत्म निर्भर है उनका दाया हाथ देखना उचित रहता है हस्त रिखा विज्ञान कर्म पर निर्भर करता है इसलिए हस्त रिखा पड़ते समया धान रखना चाहिए कि जो व्यक्ति जिस हाथ से सारे महत्पुन कारे करता है उसी हाथ का अध्यन किया जाए तो दोस्तों आप सभी को समझ आ गया हुगा कि हाथ देखने के लिए दाइना हाथ देखा जाए या बाया हाथ मैंने आपको संचित में समझाने का प्रयास किया है यदि समझ गए है तो इस वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें और वीडियो देखने के लिए आप सभी को हिर्दे के गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद जैस्री राम